हेलो नमस्कार, कैसे हैं दोस्तों? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि हम आपसे वादा किए थे कि हम आपके लिए नई सीरीज़ लेकर आएँगे हिंदी के लिए। एग्जाम से पहले जो भी हिंदी के प्रमुख चैप्टर हैं उनको पूरा अच्छे से कंप्लीट करवा देंगे। हिंदी साहित्य के लिए भी हम प्लान बना चुके हैं कि किस तरह से हिंदी साहित्य का क्लास आपको देना है, एकदम मज़ेदार ट्रिक के साथ। लेक्चर तो तमाम आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे, सागर है यूट्यूब, लेकिन दोस्तों अब उस सागर में आपको टाइम निकाल कर मोती निकालना है। टाइम निकालिए, फिर मोती खोजिए कि किस चैनल से हमें मोती मिल सकता है, किस चैनल से हम पढ़ करके अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं। तो दोस्तों जिस तरह से मैंने यूपीएसआई में थर्टी प्लस और यूपी पुलिस कांस्टेबल में थर्टी फोर क्वेश्चन किया था, तो उसी तरीके से आपको भी हम बताएंगे कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की हिंदी के लिए कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें कि आपका भी स्कोर बहुत अच्छा हो जाए। देखिए दोस्तों, यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए हिंदी और रीजनिंग ही ऐसी चीज़ है कि आप सेलेक्ट हो सकते हैं इन्हीं दोनों के बल पे। तो आज हम पहला लेक्चर शुरू करने जा रहे हैं समास। इसके पहले भी हिंदी के मेरे लेक्चर पढ़ चुके थे, लेकिन फिर भी अब हम नया सीरीज से शुरू करेंगे। तो जहाँ से क्वेश्चन आते हैं केवल वही, बाकी के घुमाने वाले मेरे द्वारा क्वेश्चन नहीं कराए जाएंगे कि हम आपको केवल लटकाए रहे हैं इसी में। केवल सेलेक्ट कराने का मेरा उद्देश्य है कि आप सेलेक्ट हो जाएं। तो पहले देखिए कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन बनता है कि समास कितने प्रकार के होते हैं। तो अगर पूछ लेगा कि प्रमुख समास, तो प्रमुख समास होते हैं चार। प्रमुख समास होते हैं दोस्तों चार, ठीक है। कौन कौन से? द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, ठीक है, होते चार। लेकिन ऐसे क्वेश्चन आता नहीं है, लेकिन फिर भी अगर है कि कुल समास कितने होते हैं तो होते हैं छः। तो जहाँ भी फंसने वाला क्वेश्चन है तो वहाँ इस टाइप के क्वेश्चन पूछे ही नहीं जाते हैं। लेकिन अब पूछेगा क्या इसमें से, जैसे आएगा कि किस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। दोनों पद का मतलब जैसे आ गया क्वेश्चन राज कुमार, तो इसका संधि विच्छेद करिए। संधि विच्छेद करेंगे तो आएगा राजा का कुमार, तो एक पद ए, एक पद ए, ए एक पद हो गया, ये हो गया दो पद। इसे हम कहते हैं पूर्व पद, इसे हम कहेंगे उत्तर पद। तो ये याद रख लीजिए, जैसे राजा का कुमार, राजा प्लस कुमार, राजा का कुमार, ये हो गया पूर्व पद, ये हो गया उत्तर पद। ये कौन सा समास है इसके बारे में हम बाद में बात करें, आप खुद बता देंगे कि कौन सा समास सर इसमें होगा। पहले मेरा लेक्चर देख लीजिए। अब जैसे क्वेश्चन क्या मैंने कहा है कि किस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं, तो किस समास के होते हैं? द्वंद्व समास के। ये नोट करिए, दोनों पद प्रधान। पहले इसको जानिए आप, किस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं? द्वंद्व समास के। फिर क्वेश्चन आ जाएगा किस समास के कोई भी पद प्रधान नहीं होते हैं, मतलब दोनों पद अप्रधान होते हैं, वो होते हैं आपके बहुव्रीहि। दोनों पद अप्रधान, ये नोट करिए। फिर क्वेश्चन आएगा, किस समास के पूर्व पद मतलब प्रथम पद, किस समास के पूर्व पद या फिर प्रथम पद प्रधान होते हैं? वो होते हैं अव्ययी भाव के प्रथम पद प्रधान। ठीक है, अभी आपको हम ऐसा पढ़ाएंगे कि आप फिर समास कभी भूलेंगे ही नहीं, ये मेरा दावा है। समास के जितने भी प्रश्न हैं, आप आदित्य पब्लिकेशन की किताब से पढ़ेंगे तो जितने भी समास के क्वेश्चन दिए गए हैं, मेरे आज के लेक्चर देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट सही करेंगे, मेरा दावा है। फिर क्वेश्चन आएगा कि किस समास के उत्तर पद प्रधान होते हैं, तो इसके भी उत्तर पद, तत्पुरुष समास के भी उत्तर पद, कर्मधारय समास के भी उत्तर पद, इन तीनों के उत्तर पद प्रधान होंगे। ठीक है, अब देखिए द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं, बहुव्रीहि समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं, अव्ययी भाव समास के प्रथम पद प्रधान होता है, बाकी के बचे तीनों द्विगु समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, इनके केवल उत्तर पद, उत्तर पद का मतलब जो एक कुमार वाला हिस्सा है, जो संधि विच्छेद करने पे प्लस के बाद में आएगा, वो हिस्सा द्विगु, तत्पुरुष और कर्मधारय के लिए प्रधान होगा। ठीक है, ये तो होगी ऐसे प्रश्न, जब इस टाइप के प्रश्न आएंगे प्रधानता पे तब। अब हम बात करेंगे कि क्वेश्चन हम लगाएंगे कैसे। ठीक है, क्वेश्चन हम कैसे लगाएंगे। अब जैसे आगे एक राजा का कुमार, तो एक कौन सा समास है, कैसे हम जान पाएंगे, तो अभी इसके लिए हम बता देते हैं। आप याद रखिएगा कि राजा का कुमार या फिर राजकुमार। तो पहले देखिए कि द्वंद्व समास, द्वंद्व समास कैसे हम लगाएंगे, तो इसका ट्रिक क्या है। इसका ट्रिक है या तो ये चिन्ह मिलेगा आपको, ठीक है, या फिर और राजा, जैसे कि द्वंद्व घास फूस, माता पिता। देखिए बीच में इस प्रकार के चिन्ह आते हैं। इसको अगर आप तोड़ेंगे तो घास फूस मतलब घास और फूस, माता पिता, माता और पिता, तो इस तरह से और का लोप होता है, इसमें और का लोप होता है और चिन्ह होता है इस तरह का, तो बहुत आसानी से आपको द्वंद्व समास याद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, द्वंद्व समास की ट्रिक समझ गए। ये प्रकार का चिन्ह होगा, या फिर जब संधि विच्छेद आप करेंगे तो आपको और मिलेगा, जैसे घास फूस, घास और फूस, माता पिता, माता और पिता, दिन रात, दिन और रात, ठीक है, सुबह शाम, सुबह और शाम, राजा रंग, राजा और रंग। अक्सर विपरीतार्थक अर्थ निकलते हैं। ठीक है, विपरीतार्थक भी होते हैं, समानार्थक भी होते हैं, तो बहुत आराम से आप लगा लेंगे। अभी हम प्रैक्टिस करवा दे रहे हैं, आदित्य पब्लिकेशन की किताब मेरे सामने ही है, अभी प्रैक्टिस करवाएंगे, आप कहेंगे हाँ सर ये तो बहुत आसानी से हो जा रहे हैं। अब अव्ययी भाव समास, तो अव्ययी भाव समास में क्या ट्रिक है, पहला पद छोटा होता है, पहला पद छोटा होता है, जैसे कि बेमतलब, बेमतलब, मतलब तो आपको पता ही है, इसके आगे बे जोड़ दिया गया तो स्वाभाविक से बे बहुत छोटा है, उत्तर पद की अपेक्षा पूर्व पद बहुत छोटा है, बेमतलब। अब आएगा यथाशक्ति, यथा शक्ति। अब देखिए शक्ति, देखिए शक्ति में ढाई पद है, तीन पद है, लेकिन यथा दो पद है, यथा छोटा ही है। तो देखिए इसका ट्रिक यही है, पहला पद छोटा होता है दूसरे पद की अपेक्षा, तो यही ट्रिक है। और इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, अगर जैसे अब हम आपसे कहें एक क्वेश्चन कि दिनों दिन जैसे, या फिर हाथों हाथ, हाथों हाथ, दिनों दिन, इसमें कौन सा समास होगा? इसमें भी तो यही चिन्ह है, जो इसमें चिन्ह है वही इसमें भी है, इसमें भी है, तो इसमें कौन सा समास होगा? तो बहुत लोग इसमें अब कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर इसमें द्वंद्व समास तो होना चाहिए, क्योंकि आपने बताया था कि वो चिन्ह होना चाहिए, अगर संयोजक चिन्ह है तब तो द्वंद्व समास, लेकिन इसमें तो संयोजक चिन्ह होने के बावजूद भी अव्ययीभाव समास है। तो दोस्तों इसको आप तोड़ेंगे जब हाथों हाथ, तो ये नहीं आएगा कि हाथ और हाथ, दिनों दिन, दिन और दिन, ऐसा नहीं, हाथों हाथ दिनों दिन, बातों बातों में, तो ये अलग अपना है, ये अलग ही लय है। तो हाथों हाथ दिनों दिन, जैसे आदमी कहते हैं ना कि मैं दिनों दिनों से काम करता रहा, मैं बातों बातों में ही ये बात बोल जाता हूँ, तो वो केवल एक त्रुटि वाला शब्द है, केवल ये त्रुटिपूर्ण शब्द माने जाते हैं। कुछ जैसे केमिस्ट्री आप पढ़े होंगे, केमिस्ट्री में अपवाद होते हैं, तो अपवाद वाले शब्द हैं। आप जब पढ़ेंगे द्वंद्व समास में तो और का लोप होगा, बाकी इसमें और नहीं आएगा, तो इसलिए कंफ्यूजन की आवश्यकता नहीं है। हाथों हाथ दिनों दिन अव्ययीभाव समास। अगर हम द्विगु समास की बात करें, द्विगु समास का ट्रिक क्या है? द्विगु समास मतलब गणनावाचक चिन्ह या फिर संख्या आएंगे, संख्या वाचक, जैसे चौराहा, ठीक है, और तिरंगा, ठीक है, पंचमुख। देखिए अभी ये मत कहिएगा पंचमुख है तो बहुव्रीहि में जाएगा, पहले आप केवल सीखिए। पंच मतलब पाँच, ती मतलब तीन, चौ मतलब चार, चौराहा चार रास्तों का समूह, तिरंगा तीन रंगों का समूह, पंचमुख पांच मुख वाले, तो पंचमुख बहुव्रीहि में भी जाएगा। लेकिन अभी आप सीखिए कि इस तरह के शब्द ये द्विगु समास में आते हैं जो संख्यावाचक होता है। इसका ट्रिक क्या है, आप जब देखेंगे, आप इसका संधि विच्छेद करेंगे तो आपको संख्यावाचक शब्द मिलेंगे। जैसे चौराहा चार रास्तों का समूह, तो चार मतलब संख्या, तिरंगा तीन रंग का समूह मतलब तीन मतलब संख्या, पंचमुख पांच मुख वाला व्यक्ति या फिर पांच मुख वाला आ, कोई भी चीज़, तो शब्द हो गया ना पंचमुख, तो पांच आया तो संख्या आ गया, इसका मतलब ये जाएगा द्विगु समास में। अब बात करेंगे तत्पुरुष और कर्मधारय। जो व्यक्ति तत्पुरुष और कर्मधारय समझ गया उसे समास कभी फंसा ही नहीं सकता। कहीं से भी समास पूछ ले, अगर आपका तत्पुरुष और कर्मधारय क्लियर है तो कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएंगे, आप फंसेंगे नहीं। तो उम्मीद है यहाँ तक नोट कर लिए होंगे। इसमें ट्रिक है, एक प्रकार के चिन्ह होंगे और का लोप होगा। अव्ययीभाव में क्या ट्रिक है, पहला पद छोटा होता है, ठीक है, द्विगु में संख्यावाचक होते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम बताते हैं आपको अव्ययी भाव समास हो गया। बात करेंगे हम तत्पुरुष समास, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर तत्पुरुष समास समझ गए, कर्मधारय समझ जाएंगे। अगर तत्पुरुष और कर्मधारय समझ गए, पूरा समास आप समझ जाएंगे। तो तत्पुरुष समास की हम बात करेंगे तो तत्पुरुष समास पहला तो इसमें कारक का लोप होता है। कारक का लोप मेन ट्रिक यही है कि कारक का लोप। लेकिन अभी बहुत लोगों को कारक ही नहीं पता कारक क्या होता है। तो दोस्तों आपको बता दें, कारक होते हैं आठ प्रकार के। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने की स्थिति में, यही है कारक। तो कारक आठ होते हैं, उनको आप याद कर लेंगे तो सब पता चल जाएंगे। जैसे अभी हम जैसे देते हैं आप सुनो, राजकुमार, तो इसका जब संधि विच्छेद हम लोग किया क्या आया, राजा का कुमार, कुमार मतलब पुत्र। तो देखिए कारक आया ना, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए एक का की के, यह संबंधवाचक कारक, संबंधवाचक कारक, तो संबंध कारक, तो संबंध कारक हो गया मतलब कारक आया ना, तो तत्पुरुष समास होगा। ठीक है, अभी तत्पुरुष समास का उदाहरण हम आपको दे रहे हैं। जैसे कन्यादान, कन्यादान, इसका संधि विच्छेद करिए आप। फिर है यज्ञ शाला, फिर पाप मुक्त, और है पुरुषोत्तम। इसका संधि विच्छेद करिए। जैसे कन्यादान, तो कन्या का दान, कारक आया यज्ञशाला, यज्ञ के लिए शाला, शाला मतलब जो स्थान होता है, गृह होता है, उस टाइप का होगा। तो यज्ञ के लिए शाला, पाप मुक्त मतलब पाप से मुक्ति, यहाँ भी आया कारक। पुरुषोत्तम, पुरुषों में है उत्तम, पुरुषों में उत्तम या फिर श्रेष्ठ। ठीक है, देखिए में पर है अधिकरण, ये है अधिकरण कारक। पाप से मुक्ति, मुक्ति मतलब दूर जाना, अपादान कारक। यज्ञ के लिए मतलब संप्रदान कारक। कन्या का दान, कन्या का दान मतलब ये हो गया संबंध कारक काकी के, ठीक है। तो देखिए कारक का लोप हो रहा है, अगर जहां भी कारक का लोप होगा वो होगा तत्पुरुष समास। बहुत ही आसानी से आप समझ जाएंगे। तो इसका बस एक ट्रिक है, आप उसका संधि विच्छेद करिए। तो अगर कारक आ रहा है तो जान जाएंगे कि तत्पुरुष समास है। और वहीं अब आपको हम बताएंगे कि कर्मधारय समास में क्या होता है। देखिए कर्मधारय समास का ट्रिक है, है अथवा जो है, यही शब्द आते हैं संधि विच्छेद करने पे। जैसे चरण कमल, चरण कमल, इसमें कौन सा ट्रिक, इसमें कौन सा समास होगा? तो जिनके चरण कमल के समान हैं, ठीक है, कमल के समान है जो है, या फिर के समान, यहाँ ट्रिक रहेगा के समान, ठीक है, के समान ट्रिक आना चाहिए, फिर है जो, तो चरण कमल मतलब कमल के समान चरण, तो के समान ट्रिक के अनुसार आ गया, तो ये हो जाएगा आपका कर्मधारय समास। और कर्मधारय समास में पहला पद विशेषण होता है, पहला पद हमेशा विशेषण, चरण कमल, ठीक है, पहला पद विशेषण होगा, तो ये हो गया। अब उसके बाद जैसे और उदाहरण देखें तो महापुरुष है, महापुरुष, उसके बाद है मृगनयन, लालमणि, ठीक है, इसका संधि विच्छेद करिए। महापुरुष का हो जाएगा महान है जो पुरुष, महान है जो पुरुष, देखिए है जो आ गया ना, तो वही हम कह रहे हैं जब आपका इसका संधि विच्छेद करेंगे तो आपको ट्रिक जो बताए हम मिल जाएगा। तो जब ट्रिक याद रहेगा तो बहुत आराम से आप बता देंगे कि हाँ एक कौन सा समास है। मृगनयन, मृग के समान या फिर हिरन के समान जिसकी आंखें हैं, मृग के समान आंखें या फिर नयन। लाल मणि, लाल है जो मणि, तो देखिए इसमें भी ट्रिक के अनुसार आया, इसमें भी, इसमें भी। तो आप ट्रिक याद कर लीजिए, बहुत आराम से आप लगा लेंगे कर्मधारय समास में। कर्मधारय समास में पहला पद विशेषण होता है और दूसरा मतलब उत्तर पद प्रधान होता है। तो यहाँ भी हो गया। अब बचा बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं करता है, क्योंकि बहुव्रीहि समास का मतलब जब उसका संधि विच्छेद आप करेंगे कोई तीसरा अर्थ निकलता है। इसमें उत्तर पद प्रधान होता है। और इसको कैसे याद करना है, जैसे कि आप दशानन पढ़ लीजिए, दशानन, दस है मुख जिसके, मतलब रावण। देखिए बहुव्रीहि समास का सीधा सीधा उदाहरण अगर अर्थ निकालेंगे आप तो, या फिर किसी भगवान का अगर पर्यायवाची है तो जान लीजिए कि वो बहुव्रीहि समास होगा। ठीक है, पीताम्बर, पीला है वस्त्र जिसके, अर्थात भगवान विष्णु जी। ठीक है, चतुरानन, चार है मुख जिसके, अर्थात ब्रह्मा जी। ठीक है, नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अर्थात अपने प्रभु शिव शंकर जी। तो इस तरह से जहाँ भी आपको भगवान या फिर जो ऐसे प्रमुख राक्षस हुए, प्रमुख ही कहे जा सकते हैं, सभी तो है नहीं, तो उनको अगर आप देखेंगे संधि विच्छेद करने पर उनका अर्थ निकलता है, तो जान लीजिए बहुव्रीहि समास है। बाकी इसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना है। बहुव्रीहि समास का उदाहरण उदाहरण अगर देखें हम, जैसे चतुर्भुज है, चार हैं भुजाएं जिसकी, अर्थात कौन है भाई? भगवान विष्णु जी हैं। लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, लंबा है उदर जिसका, अर्थात गणेश जी, गणेश जी, विनायक जी, एकदंत जी। ठीक है, गिरधर, गिरधर किसे कहते हैं? हम कृष्ण जी को कहते हैं, जो गिर नामक पर्वत को रखे थे, धारण किए थे। ठीक है, आपको ही पता है। दशानन रावण हो गया। तो इसी तरीके से जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो मैक्सिमम आप देखेंगे कि भगवान के नाम से रिलेटेड शब्द आएंगे, तो वो हो जाएंगे आपके बहुव्रीहि समास। तो क्लियर है, क्लियर होना भी चाहिए। इसी तरह से दोस्तों आपको और वीडियो मिलेंगे। अगर इस वीडियो में कोई भी आपको कमी दिखे तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से डाउट को क्लियर करा दीजिए। जिसके मतलब मैं नहीं चाहता कि मेरे द्वारा जो भी वीडियो बनाया जाए उसमें कुछ गलत जानकारी रहे, गलत इन्फॉर्मेशन रहे, जिससे कि आपको कोई दिक्कत का सामना करना पड़े। और ठीक है, एक्सपीरियंस कम है, लेकिन जो कंटेंट है वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है। इस कंटेंट के माध्यम से आप हंड्रेड परसेंट आप आदित्य पब्लिकेशन की किताब से जो भी है लगा सकते हैं सवाल। जैसे कि अगर मैं वैसे ही पूछ लूँ, अभी ट्रिक के माध्यम से हम सॉल्व करा देंगे कि जो हम बताए हैं वो काम कर रहा है कि नहीं। जैसे अभी हम बताते ना कि यथोचित, यथोचित में कौन सा समास होगा? यथोचित, तो यथोचित में समास होगा अव्ययी भाव, यथोचित। तो जहां भी आपको ऐसे शब्द मिलेंगे जिसका आपको लगे कि ये तो हम कभी सुने ही नहीं, तो वैसे भी मार दीजिएगा अव्ययी भाव। ऐसे बेमतलब यथोचित, यथोचित, यथाशक्ति, तो ये सब जाएंगे अव्ययी भाव में। अब देखिए आया है सप्तऋषि, तो सप्तऋषि कौन सा समास होगा? सप्त मतलब सात, सात मतलब संख्या आगे ना, संख्या आगे तो द्विगु में जाएगा, द्विगु समास हो गया। नीलांबर, नीलांबर मतलब नीला है अंबर जिसका, नीला है वस्त्र जिसका, तो ये जाएगा आपका बहुव्रीहि समास में।
ठीक है। फिर उसके बाद है मन माना, मन माना तो ये जाएगा आपका अव्ययीभाव में समास में, इसलिए अव्ययीभाव में जाएगा क्योंकि पहला पद छोटा है, मन माना, देखिए उत्तर पद बड़ा पहला पद छोटा, ठीक है। फिर यथा रुचि, तो जहाँ यथा संबंधित शब्द मिल जाए वो स्वाभाविक सी बात है अव्ययीभाव में जाएगा। कुछ शब्द ऐसे हैं जिनको आप याद कर लीजिए वो अव्ययीभाव समास के ही मिलेंगे, जैसे बे हो गया, यथा हो गया, और क्या हमारे द्वारा लिखा गया था, जैसे हाँ बे हो गया, यथा हो गया, प्रति हो गया, आ हो गया, ठीक है। तो ये सब जाएंगे आपके अव्ययीभाव समास में। जैसे चौराहा हम बताते हैं, चौराहा द्विगु समास में जाएगा। पंचवटी ये भी आपके जाएगा द्विगु समास में। जय पराजय, जैसे जय पराजय हम कैसे लिखते हैं, जय पराजय, तो यहाँ और का लोप हुआ है, जय और पराजय मतलब जीत और हार, तो कहाँ जाएगा, स्वाभाविक बात है द्वंद्व समास में जाएगा, ठीक है। अब दूसरा है त्रिलोचन, त्रिलोचन बहुव्रीहि समास, मतलब लोचन मतलब नेत्र, तीन है नेत्र जिसके, तीन है आंख जिसके, प्रभु शिवशंकर अपने भोलेनाथ जी, ठीक है। फिर भरपेट, भरपेट भी जाएगा अव्ययीभाव में समास में। अव्ययीभाव समास का एक देख लीजिए शब्द कुछ नोट कर लीजिए, अव्ययीभाव समास का, अव्ययीभाव समास का कुछ नोट कर लीजिए, जैसे भर, बे, प्रति, यथा, तो ऐसे शब्द अगर आपको मिल जा रहे हैं, ऐसे शब्द से शुरू हो रहे हैं कोई भी शब्द, तो वो सब अव्ययीभाव समास, जैसे भरपेट, भर दिन, बेमतलब, प्रतिदिन, फिर यथाशक्ति, यथोचित, यथासंभव, वो सब आपके होंगे अव्ययीभाव समास। द्विगु में संख्यावाचक, द्वंद्व में और का लोप होगा, तत्पुरुष समास में कारक का लोप होगा, कर्मधारय समास में विशेषण होता है पद, पहला पद, और है जो या फिर के समान, ये अर्थ निकलते हैं जब संधि विच्छेद करेंगे। बहुव्रीहि समास में ये किसी प्रभु का ही पर्यायवाची होता है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको समास से जो ये लेक्चर दिया गया बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर करिए, दोस्तों में शेयर करिए। अगर नहीं पसंद आए तो आप एक बार कमेंट करके बताइए कि थोड़ा सा इस तरीके से सर बताइए, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।